नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में मैं डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ आपसे ईरान की क्रांति के बारे में डिस्कस करूंगा। इसे कई बार ईरान की islamic क्रांति भी कहा जाता है। शुरू करेंगे हम ईरान की ज्योग्राफी से। तो पश्चिमी एशिया में स्थित ईरान एक बहुत ही बड़ा देश है। इसकी बाउंड्री उत्तर में तुर्कमेनिस्तान, कैस्पियन सी, यहाँ पे अजरबैजान और पश्चिम में टर्की, iraq और पूर्व में पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत से और यहाँ पे अफ़गानिस्तान। तो ये इसकी बाउंड्रीज़ हैं। दक्षिण में इसके फारस की खाड़ी है, persian गल्फ। ईरान को पहले persia कहा जाता था, लेकिन 1935 में इन्होंने अपना नाम बदल के ईरान कर लिया वहाँ की सरकार ने। तो ये पुराने ज़माने का नाम है persia. तो persian गल्फ, फारस की खाड़ी और यहाँ पे ओमान की खाड़ी को लिंक करता है एक छोटा सा वाटर चैनल जिसका नाम है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज़। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखिएगा, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज़। ईरान का कैपिटल है tehran, यहाँ पे उत्तर में स्थित है। और ईरान की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है जोग्राफिकली, क्योंकि ये जो पूरा इलाका है कैस्पियन सी के जो चारों तरफ का इलाका है, ये नेचुरल रिसोर्सेज खास करके ऑयल और गैस इसमें बहुत ही रिच है। यहाँ पे बहुत सारे गैस और ऑयल के एरियाज़ हैं और जहाँ पे पिछले सौ सालों से कंट्रोल को लेके बहुत स्ट्रगल चलता रहा है, खास करके सोवियत यूनियन और इंग्लैंड के बीच में। उसके बाद ईरान के कुछ इंपॉर्टेंट शहर हैं जैसे कि एस्फहान, शिराज और एक शहर का नाम आपको मुझे कमेंट्स में बताना है जो कि यहाँ पे स्थित है। ये पोर्ट सिटी है, यहाँ पे एक बंदरगाह है जिसे भारत डेवलप कर रहा है ईरान के साथ। बहुत ही स्ट्रैटेजिक लोकेशन है इसकी, क्योंकि यहाँ से ही अफगानिस्तान को कनेक्ट करेगा। तो आपको मुझे इस बंदरगाह का नाम बताना है और अगर आपको पता है कि अफगानिस्तान के किस शहर को ये हाईवे जोड़ता है तो ये भी बताइए। फिर ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज़ के बारे में थोड़ा सा देख लीजिए, ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। persia के, ईरान के दक्षिण हिस्से में स्थित स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज़ मैंने आपको बताया, यहाँ पे फारस की खाड़ी और यहाँ पे ओमान की खाड़ी को ये जोड़ता हुआ केवल 55 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है इस जगह पे। तो ये एक चोक पॉइंट है, यहाँ पे आप 10 या 15 जहाज़ों के साथ एक बहुत ही बड़ी नेवी को रोक सकते हैं। तो इसीलिए ईरान जब भी चाहे अपनी नेवी का इस्तेमाल करते हुए इसका ब्लॉकेड कर सकता है, इसे बंद कर सकता है। और उससे क्या होगा, दुनिया का 20% ऑयल बड़े बड़े टैंकर्स में यहाँ से फारस की खाड़ी से जितने भी देश हैं, सऊदी अरेबिया, कुवैत, यहाँ से होता हुआ जाता है एशिया, भारत, चाइना और पश्चिमी देशों की ओर। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट है और इसका कंट्रोल जब तक ईरान के पास रहेगा तब तक ईरान को बहुत ज़्यादा जियो स्ट्रेटेजिक डोमिनेंस मिली रहेगी इस एरिया में। अब हम संक्षिप्त में थोड़ा सा ईरान के इतिहास को देखेंगे। तो मध्यकालीन ईरान के इतिहास में सबसे पहले सफ़ाविद वंश का नाम आता है, 1501 से लेकर 1736। आज के ईरान में जितने भी महत्वपूर्ण मस्जिद है, आर्किटेक्चर है, वहाँ का जो culture है, वो इस सफ़ाविद डायनेस्टी से इन्फ्लुएंस्ड है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डायनेस्टी है ईरान के history में। इन्होंने shia islam को वहाँ का ऑफिशियल religion बना दिया। इनके बाद वहाँ पे कुछ समय बीच में एक दो छोटी मोटी डायनेस्टीज़ रहीं और फाइनली कजार डायनेस्टी 1785 से 1921 तक, और इसी वंश के दौरान उलेमा को पॉलिटिकल पावर मिला।
उलेमा कौन होते हैं? उलेमा है क्लर्जी, यानी कि रिलीजियस स्कॉलर्स, वो वो धार्मिक लोग जो अध्ययन करते हैं religion का, धर्म का, जो धर्म धार्मिक न्याय है उसका, और उसी के बेसिस पे वो छोटे मोटे मामलों में न्याय देते हैं और और भी कई तरह का धार्मिक अध्ययन करते हैं। तो उन्हें पॉलिटिकल पावर दिया गया इस कजार वंश के दौरान। उसके बाद पहलावी वंश, ये है लास्ट डायनेस्टी, 1979 में जो revolution हुआ उस वक्त ये डायनेस्टी ख़त्म हो गई और उसके बाद से iran में कोई भी डायनेस्टी नहीं है। सबसे पहले 1906 में एक छोटा सा revolution होता है, उसकी बात करेंगे हम। ये उस ज़माने का एक अखबार है जो दिखा रहा है 1906 का जो revolution हुआ उसके बारे में। क्या होता है कि कजार जो वंश था, तो कजार वंश का जो shah था उस वक्त, iran में हमेशा राजा को क्या कहते हैं, shah, जो भी राजा होगा उसे कहा जाएगा shah. तो shah ने कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की एक्सेप्ट करी, यानी कि एक संविधान लाया गया और इस संविधान के तहत राजा पे, shah पे कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाए गए। अब shah अपनी मन मर्जी हर चीज़ में नहीं चला सकता, कुछ मामलों में कानून कौन बनाएगा, पार्लियामेंट, जो कि उसी वक्त गठित करी गई। और इस पार्लियामेंट के कारण अब iran क्या हो गया था, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, जैसे कि इंग्लैंड कई सालों से था, यानी कि वहाँ पे राजा या रानी भी होगी, उसके पास भी पावर है, लेकिन ज़्यादातर पावर एक कॉन्स्टिट्यूशनल पार्लियामेंट के पास है, यानी कि एक सरकार, प्राइम मिनिस्टर भी वहाँ पे चलेगी। तो ये था 1906 का revolution, और इसमें फिर से shia islam को ऑफिशियल religion का दर्जा दिया गया। बीच में हटा दिया गया था ये दर्जा, लेकिन ये 1906 के संविधान में फिर से दिया गया। लेकिन ये revolution फाइनली फेल हो गया, क्योंकि जो उलेमा है, पहले इन्होंने इस revolution में अपना सपोर्ट दिया था, लेकिन बाद में उन्होंने अपना सपोर्ट हटा लिया। अब आता है प्रथम विश्व युद्ध। तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ही यहाँ पे तेल की खोज हुई iran में, और इस तेल की खोज के कारण ब्रिटेन और सोवियत यूनियन दोनों एक दूसरे के पावर प्ले इन दोनों में चल उठा कि किसका यहाँ पे पावर कंट्रोल रहेगा iran के इलाके में। फाइनली ब्रिटेन इसमें सक्सेसफुल हुआ और वर्ल्ड war वन के बाद लगभग iran का सभी तेल ब्रिटेन द्वारा निकाला जा रहा था और ब्रिटेन पूरे ऑयल रिसोर्सेज पे अपना कंट्रोल करके बैठा था। इन्होंने एक कंपनी भी बनाई, एंग्लो Iranian ऑयल कंपनी, जो आगे जाके ब्रिटिश पेट्रोलियम बीपी के नाम से बहुत फेमस हुई है। ये कंपनी आज भी मौजूद है और इस कंपनी ने iran के पूरे तेल पे अपना कब्जा जमा रखा था। यहाँ पे ब्रिटेन का दखन दखल बहुत ज़्यादा था और ब्रिटेन के ही सपोर्ट से वहाँ पे एक आर्मी जनरल था जिनका नाम था रेज़ा खान, और इन्होंने कजार डायनेस्टी को हटाते हुए एक तख्ता पलट कर दिया कजार वंश का, और खुद राजा बन बैठे, खुद shah बन बैठे 1921 में। और ऐसा क्यों? क्योंकि इन्होंने ब्रिटेन को बोला कि अब आप जो चाहे, आप जितना चाहे कंट्रोल रखिए तेल पे, लेकिन मुझे शासक बनना है। तो इसी से पहलावी डायनेस्टी की शुरुआत होती है। बहुत ही छोटी डायनेस्टी थी, इसमें सिर्फ दो ही राजा हैं। तो पहले थे रेज़ा shah 1921 में, ये इनकी फ़ोटो है। रेज़ा shah ने आते ही सेक्युलर गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करी, यानी कि फिर से अब shia religion ऑफिशियल नहीं है, सेक्युलर है देश, वेस्टर्न गवर्नमेंट है, और ये एक तानाशाह की तरह राज करते थे, इसीलिए उलेमा इनके खिलाफ चले गए, क्योंकि इन्होंने सेक्युलरिज्म घोषित कर दिया था और ये धार्मिक जो लोग हैं उनकी बात को नहीं मानते थे उलेमा की, तो इसीलिए उलेमा उनके खिलाफ हो गए। लेकिन अपने तानाशाही रवैये के कारण इन्होंने उलेमाओं को भी दबा के रखा और देश पे अपना एक छत्र राज बना के रखा। फिर आता है द्वितीय विश्व युद्ध, और द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इनकी अंग्रेज़ों से नहीं बनी। ब्रिटेन सोचता था कि ये थोड़ा थोड़ा सोवियत यूनियन की तरफ झुक रहे हैं और हो सकता है ये आगे जाके उनसे मिल जाएं। ब्रिटेन ऐसा नहीं चाहता था। हालांकि ब्रिटेन और सोवियत यूनियन दोनों एक ही तरफ थे द्वितीय विश्व युद्ध में, फिर भी तो इन्होंने 1941 में रेज़ा shah को हटा दिया और उनकी जगह उनके 22 साल के बेटे mohammad रेज़ा shah को गद्दी पे बिठाया 1941 में। तो ये है mohammad रेज़ा shah. हालांकि ये फ़ोटो 1978 की है, इसमें तो ये काफ़ी बूढ़े हो चुके हैं, लेकिन 1941 में जब ये shah बने तो ये केवल 22 साल के थे। तो इनके पिताजी की जगह इनको राजा बना दिया गया। इस फोटो में आप देख सकते हैं ये और ये उनकी वाइफ हैं क्वीन। तो ये जो रेज़ा shah पहलवी हैं, इनके दौरान भी, इनके राज के दौरान भी प्राइम मिनिस्टर होता था, सरकार चुनी जाती थी, लेकिन नाम मात्र की। तो इन्होंने थोड़े से कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म किए और डेमोक्रेसी बढ़ाई, और उसी डेमोक्रेसी के तहत जो 1951 में चुनाव हुए उनमें mohammad मोसादेक प्रधानमंत्री चुनकर आए, और मोसादेक ने इन सभी तेल के रिसोर्सेज को नेशनलाइज कर दिया। यानी कि उन्होंने जो ब्रिटेन की मोनोपोली चल रही थी, तेल का जो दोहन ब्रिटेन कर रहा था, उसे बंद करके अपने हाथ में ले लिया, देश के हाथ में। उन्होंने ऑयल रिसोर्सेज का नेशनलाइजेशन कर दिया। ये ब्रिटेन को फूटी आंख नहीं सुहाया और उन्होंने एम आई सिक्स ने, जो ब्रिटेन की खुफिया एजेंसी है, उन्होंने सी आई ए को कहा कि आप ज़रा हमारी मदद कीजिए और ये mohammad मोसादेक को हटाना है। तो सी आई ए और एम आई सिक्स ने मिलकर एक तख्ता पलट रचा। इन्होंने एक साजिश रची जिसके तहत उन्नीस सौ तिरपन में mohammad मोसादेक को प्रधानमंत्री के पद से हटा दिया गया और फिर से shah को पूरी ताकत दे दी गई। shah जो हैं अब पूरी तरह से पावर में थे और shah को बोला कि अब आप भी थोड़ा तानाशाह बन जाओ और अपने मन से प्रधानमंत्री जिसे चाहो नियुक्त करो, लेकिन तेल का कंट्रोल किसके हाथ में रहना चाहिए, ब्रिटेन के हाथ में। तो ये shah फिर से पावर में आ गए, लेकिन इन्होंने रिफॉर्म्स करने शुरू किए 1960 के दशक में। shah इतने भी बुरे नहीं थे। तो shah ने कुछ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स शुरू किए जिसके कारण देश में ग्रोथ हुआ, काफ़ी डेवलपमेंट हुआ, ऑयल इंडस्ट्री बहुत तेज़ी से डेवलप हुई, तेल का जो कुछ हिस्सा है वो अब धीरे धीरे iran के पास भी आने लगा और iran धीरे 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 अमेरिका के काफ़ी करीब हो गया। यूएस का बहुत ही नज़दीकी एलाई था कोल्ड war में, और दूसरे भी जितने भी वेस्टर्न पावर्स हैं खास करके यूके, इनके भी नज़दीक माना जाता था। iran में एक इमेज बनी mohammad रेज़ा shah की कि ये वेस्टर्नाइजेशन लेकर आ रहे हैं, पाश्चात्य संस्कृति को हमारे देश पर थोप रहे हैं, क्योंकि इन्होंने देखिए मॉडर्न एजुकेशन लाई थी, महिलाओं को इन्होंने स्कूल कॉलेज जाने के लिए प्रेरित किया, महिलाओं के लिए यूनिवर्सिटीज़ में कॉलेजेस खोले और कई सारे इंस्टीट्यूशन इन्होंने पश्चिमी देशों के बेसिस पे खोले, जैसे देखिए सुप्रीम कोर्ट है और कई सारी जो इंस्टीट्यूशंस है पश्चिम देशों की है। तो उस तरह के इंस्टीट्यूशंस इन्होंने iran में जब चालू किए तो लोगों ने ऐसा सोचा कि ये पश्चिमी संस्कृति और पाश्चात्यकरण कर रहे हैं iran का, और ये थोड़ा सा कुछ लोगों को सुहाया नहीं।
इन लोगों के मुखिया थे रुहुल्ला khomeini. इस फोटो में आप देख सकते हैं ये एक रिलीजियस लीडर थे और एक क्लेरिक थे और इन्हें कहा जाता है आयातुल्ला, यानी कि ये वहाँ के रिलीजियस लीडर थे। आयातुल्ला रिलीजियस लीडर की एक उपाधि है, तो इनका नाम था रुहुल्ला khomeini और आयतुल्ला आयातुल्ला इनकी उपाधि है। तो आयतुल्ला रुहुल्ला khomeini इन रिफॉर्म्स के खिलाफ थे। कारण पहली चीज़, वुमेंस राइट इन्हें नहीं पसंद आ रही थी। महिलाओं को चुनाव में वोट डालने का हक दिया गया था, पढ़ाई लिखाई में आगे बढ़ाया जा रहा था। और दूसरी चीज़ इनका कहना था कि इलेक्शंस रिग किए जा रहे हैं, shah जिसे चाहता है उसे प्रधानमंत्री बना देते हैं, चुनाव का कोई मतलब नहीं है, और अब्यूज़ ऑफ पावर और कॉन्स्टिट्यूशन, shah कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानते हैं, जो चाहे वो इसमें बदलाव कर देते हैं, तो इस तरह से ये अब्यूज़ ऑफ पावर है। इन सभी मुद्दों को लेकर अयतुल्ला रुहुल्ला khomeini ने shah के खिलाफ प्रोटेस्ट करा उन्नीस में जब ये रिफॉर्म शुरू हुए थे उसके कुछ ही समय बाद। तो इसीलिए shah ने इन्हें अरेस्ट कर दिया और कुछ ही महीने बाद जेल से छूटकर जब ये निकले तब इन्हें कहा गया अब आप देश में नहीं रह सकते, इन्हें एग्जाइल कर दिया गया। तो ये iraq चले गए। iraq भी एक shia मेजॉरिटी देश है, iran का पड़ोसी है। iran और iraq दोनों में shia मेजॉरिटी में है। बाद में कई सालों बाद iraq से भी इन्हें देश निकाला दे दिया गया, iran ने प्रेशर बनाया और इसीलिए ये फ्रांस चले गए। जब ये iraq में रहते थे तो ये लगातार स्पीच देते रहे, कई सारे इनके जो भाषण हैं वो बहुत ज़्यादा iran में उनका प्रचार प्रसार किया गया और इसीलिए ये कंजर्वेटिव लोगों के नेता बन गए। shah के जो विरोधी थे उन सभी के ये बहुत इंपॉर्टेंट नेता बन गए। अब हम आते हैं इस क्रांति पे। तो 1978 और 79 में ये revolution हुआ, लगभग एक साल इसका ड्यूरेशन था और बहुत सारे लोगों ने इसमें प्रोटेस्ट लिया, बहुत बड़ा इसमें पब्लिक पार्टिसिपेशन था। आप इस फोटो में देख सकते हैं, जहाँ तक आपकी नज़रें जाएंगी वहाँ तक लोग इकट्ठा हैं। तो लाखों लोगों ने इस प्रोटेस्ट में हिस्सा लिया था, इस revolution में हिस्सा लिया। इस revolution के कारण थोड़े से जानने मुश्किल है। उस वक्त कई लोगों को ये समझने में दिक्कत हुई थी वर्ल्ड लेवल पे कि अचानक से ये revolution क्यों हुआ। तो देखिए, पिछले 20-30 सालों में जो कारण उभर कर आए हैं, लोगों ने कई बार डिस्कशन किया है हिस्टोरियंस ने इस पर। तो सबसे पहला उभर कर आता है कि लोग सरकार से डिससेटिस्फाइड थे, वो अपनी सरकार से खुश नहीं थे क्योंकि सरकार बहुत ही भ्रष्ट मानी जाती थी और जो तेल से बेनिफिट आ रहा था वो गरीबों तक नहीं पहुंच रहा था। हाँ, उससे डेवलपमेंट हुआ, हाईवेज़ बने, रोड्स बनी और स्कूल, यूनिवर्सिटी, इन सभी में पैसा जा रहा था, लेकिन सबसे गरीब लोग जो हैं उन्हें अभी भी खाने की दिक्कत थी, उनके पास नौकरी नहीं थी, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता जा रहा था। एक तरफ तो लोग यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ पढ़ के निकल रहे थे और दूसरी तरफ उनके पास नौकरियां नहीं थी, तो इससे इनकम इनइक्वालिटी बढ़ती गई, इकोनॉमिक इनइक्वालिटी बढ़ती गई। सोशो रिलीजियस चेंजेस, जैसा कि वहाँ की सोसाइटी में, वहाँ के culture में जो shah बदलाव लाना चाह रहे थे, पाश्चात्य संस्कृति धीरे धीरे आ रही थी, तो ये वहाँ के कंजर्वेटिव लोगों को, कंजर्वेटिव सेक्शंस को पसंद नहीं था। जो रूढ़िवादी लोग थे iran की सोसाइटी के, वो इसके बिल्कुल खिलाफ थे। तो ये भी कारण बना आगे जाके revolution का। और फाइनली परसीव्ड इंपीरियलिज्म, ऐसा लगता था कि अमेरिका iran को अपना गुलाम बना के रख रखा है इसने, यहाँ पे ये फिर से इंपीरियलिज्म कर रहा है, उपनिवेश बना दिया है iran को अपना। तो इस इंपीरियलिज्म के खिलाफ भी लोग उठ खड़े हुए।
जब ये revolution स्टार्ट हुआ था, प्रोटेस्ट स्टार्ट हुए, तो इनका लक्ष्य islamic रिपब्लिक बनाना नहीं था। ये नहीं चाहते थे कि islamic रिपब्लिक बने या एक islamic क्रांति हो। क्रांति तो इन सभी कारणों से हुई थी। तो अब हम बात करेंगे इस क्रांति के इवेंट्स की, कैसे ये क्रांति हुई। तो 1975 में shah ने पॉलिटिकल पार्टीज़ को बैन कर दिया। ये पॉलिटिकल पार्टीज़ इनके विरोध में काफ़ी कुछ बोल रही थी, खास करके इन इनकम इनइक्वालिटी और जो सोशो कल्चरल चेंजेस थे इस इस बारे में। तो shah ने सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ को बैन कर दिया और सिर्फ एक पार्टी चालू कर करी, इसका नाम था रिसर्जेंस पार्टी, और ये तो shah की खुद की पार्टी थी, तो बस अब एक ही पार्टी चलेगी iran में। फिर इन्होंने सेंसरशिप लगा दी कि अखबार में जो भी छपेगा, मीडिया में जो भी आएगा वो सरकार की मर्ज़ी से होगा, वो सरकार की मर्ज़ी से होगा। उसके बाद इन्होंने पॉलिटिकल प्रिजनर्स को अरेस्ट करना शुरू कर दिया। जैसे जब ये पार्टीज़ बैन हुई तो लोगों ने विरोध किया और धीरे धीरे एक एक करके सभी पॉलिटिकल प्रिजनर्स बना लिए गए। तो अक्टूबर 1977 में जाके स्ट्रीट प्रोटेस्ट, सड़कों पे प्रोटेस्ट होने शुरू हो गए और इसमें सबसे ज़्यादा हिस्सा लेने वाले कौन लोग थे? स्टूडेंट्स, खास करके यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट हैं, विद्यार्थी हैं, उन्होंने इन प्रोटेस्ट में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। तो शुरुआत मैंने जैसा आपको बताया था islamic रिपब्लिक बनाने के लिए नहीं हुई थी। लोगों की जो समस्याएं थी सरकार से, shah से, इकोनॉमी से रिलेटेड, सोशो कल्चरल कारणों से, उनके खिलाफ ये क्रांति शुरू हुई। तो धीरे धीरे लोग सड़कों पे प्रोटेस्ट करने उतर आए। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी भीड़ है प्रोटेस्ट में। तो 1978 6 जनवरी को एक आर्टिकल छपकर आया news में और इसमें khomeini के बारे में बहुत कुछ बुरा भला कहा गया था। इस आर्टिकल से उनके जो फॉलोअर्स हैं वो भड़क उठे और उन्होंने भी इस प्रोटेस्ट को ज्वाइन कर लिया। तो ये जितने भी कंजर्वेटिव्स थे ये सभी सपोर्ट में आ गए इन प्रोटेस्ट के और प्रोटेस्ट और बढ़ गए। तो shah ने पुलिस और आर्मी को बुलाया और आर्मी ने इस प्रोटेस्ट पे बहुत बेरहमी से इन्होंने लोगों को मारना पीटना शुरू कर दिया, गोलीबारी करी, कई स्टूडेंट्स मारे गए, कई लोग मारे गए। तो देखिए ये एक साइकिल बन गई, जैसे लोग प्रोटेस्ट करते दो तीन लोग मारे जाते, फिर उन दो तीन लोगों के मारे जाने के खिलाफ फिर से सौ लोग और प्रोटेस्ट करने के लिए आते, फिर से गोलियां चलती, दस लोग मारे गए, फिर हज़ार आते, फिर दस हज़ार। तो ये एक साइकिल बन गई। जितने ज़्यादा जितना ज़्यादा क्रैकडाउन किया गया उतने ज़्यादा ये प्रोटेस्ट बढ़ते चले गए shah के खिलाफ। इस सभी के बीच में अमेरिका की सरकार और अमेरिकन प्रेसिडेंट जिमी कार्टर ने shah को अपना पूरा सपोर्ट दिया और उन्होंने ये भी कहा कि हम अगर ज़रूरत पड़ी तो shah को मिलिट्री सपोर्ट भी देंगे। तो इससे वहाँ पे लोग और गुस्सा हो गए। iran को अब लगा कि जी हाँ, ये तो पूरी तरह से अमेरिका हम पे हमारा हमें एक उपनिवेश बनाना चाहता है, इंपीरियलिज्म कर रहा है। सितंबर आते आते shah ने मार्शल लॉ इम्पोज कर दिया। मार्शल लॉ इम्पोज इम्पोज होते ही वहाँ पे आपकी सिविल राइट्स सारी चली जाती हैं और इस मार्शल लॉ इम्पोजिशन के खिलाफ और ज़्यादा प्रोटेस्टर्स सड़कों सड़कों पर उतर कर आए और कई सौ लोगों की इसमें मौत हुई।
तो अमेरिका के विरोध में आप देख सकते हैं यहाँ पे अमेरिका का झंडा जलाया जा रहा है। Shah is the puppet of US, down with the Shah, इस तरह के स्लोगन्स दिए गए इस revolution के दौरान। अगस्त और सितंबर 1978 के बाद में पूरे देश में स्ट्राइक और सिविल रेजिस्टेंस की शुरुआत होती है। हर जगह हड़ताल शुरू हो गई, सारे वर्कर्स हड़ताल पर उतर आए और प्रोटेस्ट करने सड़कों पर आ गए, जिससे कि देश पूरी तरह से रुक गया, सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी बंद हो गई। दिसंबर में मुहर्रम था और मुहर्रम के वक्त इन प्रोटेस्ट की जो इंटेंसिटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई। मुहर्रम वैसे भी shia धर्म में बहुत ज़्यादा इसकी इंपॉर्टेंस है, तो shia धर्म में मुहर्रम की इंपॉर्टेंस के कारण बहुत से लोग जब मुहर्रम में प्रोटेस्ट करने आते थे तो ये इनकी संख्या और ज़्यादा बढ़ गई। फाइनली 16 जनवरी 1979 को shah ने iran छोड़ दिया और वो चले गए अमेरिका। उन्होंने बहाना क्या बनाया कि मेडिकल ट्रीटमेंट। वैसे उन्हें सही में कैंसर था और वो कैंसर का इलाज करवाने ही गए थे, लेकिन वो अपने देश में नहीं ना करवा के अमेरिका चले गए। तो इससे लोग बहुत खुश हुए और उन्होंने कहा देखो ये तो सही में अमेरिका का ही सपोर्टर था हमारा shah जो है, और ये भाग गया है। इनके जाने के कुछ ही दिन बाद आयतुल्लाह khomeini वापस आते हैं अपने पंद्रह साल के वनवास से, और इनका स्वागत करने के लिए लाखों लोगों की भीड़ tehran में उमड़ पड़ी। और इतनी ज़्यादा भीड़ थी कि कई लोगों की तो भीड़ में कुचल जाने से मौत भी हो गई। इन्होंने आते ही वहाँ के जो प्रधानमंत्री थे, देखिए प्रधानमंत्री कौन थे जिन्हें shah ने बिठाया हुआ था, उस प्रधानमंत्री को इन्होंने हटा दिया और जो भी लोग इनके ओपोनेंट्स थे, किनके, आयतुल्लाह khomeini के, क्योंकि सब नहीं चाहते थे कि islamic रिपब्लिक बने या फिर ये जो islamic क्लर्जी है इन ये राज करें। कुछ लोग ऐसे थे जो चाहते थे कि हाँ सरकार बदलनी चाहिए लेकिन तानाशाही की जगह एक प्रॉपर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बनना चाहिए। तो ये सब थे लेफ्ट विंग के लोग या फिर मॉडरेट लोग जो कि फंडामेंटलिस्ट islam में नहीं विश्वास रखते थे या फिर एक्सट्रीम शरिया लॉ को इम्पोज करने में विश्वास नहीं रखते थे। तो इन सभी को आयतुल्लाह khomeini ने हटा दिया अपने रास्ते से और आने वाले महीनों में इन्होंने islamic रिपब्लिक की स्थापना करी। ये फ़ोटो है आयतुल्लाह khomeini जब वापस लौट कर आए कई सालों के बाद iran की धरती पे इन्होंने कदम रखा। जैसे ही आते हैं, मैंने आपको बताया तीन महीने में इन्होंने अपने ओपोनेंट्स को सबको हटा दिया और अप्रैल की शुरुआत में एक वोट हुआ और इस वोट में नए संविधान के नए संविधान के लिए वोट डाला गया और इस संविधान के तहत iran अब एक islamic रिपब्लिक ऑफ iran घोषित हो चुका है और प्रेसिडेंट, पार्लियामेंट और इलेक्शंस ये तीनों होंगे। वहाँ पे एक राष्ट्रपति भी होगा, पार्लियामेंट भी होगी और इलेक्शन भी होगा। और वैसे आपको बता दूँ ये वोट लगभग 98% बहुमत से पास किया गया। ये जो कौन नया संविधान है 98% लोगों ने इसके फेवर में वोट किया था। लेकिन इस संविधान की एक खास बात क्या है, इसमें सुप्रीम लीडर की पोजीशन है। सुप्रीम लीडर का मतलब क्या है, ये इन सभी से ऊपर हैं, प्रेसिडेंट, पार्लियामेंट, इलेक्शन, इन सभी के ऊपर एक सुप्रीम लीडर की पोजीशन है और ये सरकार के किसी भी फैसले को पलट सकते हैं।
कोई भी अपॉइंटमेंट जैसे कि आर्मी का चीफ या फिर सुप्रीम कोर्ट का जस्टिस, ये सभी सुप्रीम लीडर द्वारा किया जा सकता है। और इसी संविधान के तहत ईरान ने शरिया कानून को अपनाया और शरिया कानून को पूरी तरह से अडॉप्ट करते हुए इसका टू द लेटर इसे फॉलो किया जाता है। फिर एक islamic रेवोल्यूशनरी गार्ड्स की स्थापना करी गई, जिनका काम होगा कि इस revolution को सक्सेसफुल बनाए रखें, कभी इस revolution पर आँच ना आए, इस संविधान पर कोई आँच ना आए, ये जिम्मेदारी किसकी होगी? islamic रेवोल्यूशनरी गार्ड की। तो ये एक एलीट मिलिट्री विंग है। तो ये आम जो नॉर्मल आर्मी होती है, साधारण फ़ौज है, उसमें भी एक एलीट ग्रुप है जिनका काम ये होगा कि ईरान के सुप्रीम लीडर और ये जो नया संविधान है इन सबको बचा कर रखें। अगर कल को कोई तख्ता पलट करने की कोशिश करता है तो islamic रेवोल्यूशनरी गार्ड का काम है कि उसे रोके। आखिर में एक चीज़ और डिस्कस करनी चाहिए हमें इस क्रांति के बाद जो हुई, वो था ईरान और iraq के बीच में युद्ध, जो कि 1980 में शुरू होकर 88 तक चला। iraq ने ईरान पर हमला कर दिया। जैसे ही ये क्रांति हुई ईरान में, उसके तुरंत बाद सद्दाम हुसैन ने ईरान पर हमला कर दिया। क्यों? क्योंकि देखिए iraq में मेजॉरिटी कौन है? shia. लेकिन वहाँ पे राज करने वाली जो पार्टी थी, बाथ पार्टी, सद्दाम हुसैन की जो पार्टी है, उसमें सबसे ज़्यादा sunni लोग थे। यानी कि राज सत्ता किसके हाथ में थी? sunni लोगों के हाथ में। लेकिन मेजॉरिटी किसके हाथ पास है? मेजॉरिटी है shia और सत्ता है sunni लोगों के पास। तो उन्हें ऐसा डर था बाथ पार्टी को, सद्दाम हुसैन को, कि कहीं ये revolution ईरान से iraq में ना फैल जाए, यहाँ के shia भी revolution ना कर दे, क्रांति करके तख्ता पलट ना कर दें। ऐसा इसलिए क्योंकि आयतुल्लाह khomeini ने एक ऐलान किया था कि आसपास के जितने भी तानाशाह हैं, हमारे जो ईरान के पड़ोसी हैं जैसे सऊदी अरब, कुवैत और ये जहाँ भी तानाशाही चल रही है, सद iraq, इन सभी में क्रांति आनी चाहिए, इन सभी में तानाशाही हट जानी चाहिए। तो इसीलिए iraq को ऐसा डर था कि कहीं ये क्रांति यहाँ ना फैल जाए या फिर ईरान हम पे हमला ना कर दे, तो इसीलिए iraq ने इन पे हमला कर दिया। हालांकि ये युद्ध बहुत लंबे समय तक चला, लेकिन इसमें किसी को कुछ नहीं मिला, बाउंड्रीज सेम रही। कई लोगों के मरने के बाद भी ना तो सद्दाम हुसैन सत्ता से हटे और ना ही iraq में कोई क्रांति आई। फिर एक और इम्पॉर्टेंट घटना जो कि इस revolution के बाद हुई, वो थी अमेरिका की जो एम्बेसी है वहाँ पे एक हॉस्टेज क्राइसिस हुआ। तो जब ये revolution समाप्त होता है 79 फरवरी में, अप्रैल में islamic रिपब्लिक की घोषणा होती है। उसी साल नवंबर आते आते अमेरिका की जो एम्बेसी है, यानी अमेरिकी दूतावास tehran में, उसे कुछ लोगों ने, स्टूडेंट्स ने अपने कब्ज़े में ले लिया। उनकी क्या डिमांड थी कि जो shah इलाज करवाने अमेरिका गए हैं उन्हें फिर से ईरान भेजा जाए ताकि उनके खिलाफ मुकदमा चले। इन्होंने इतने लोगों की हत्या करी क्रांति के दौरान, पुलिस ने फायरिंग करी, आर्मी ने, तो उन सब के लिए मुकदमा चलना चाहिए, shah को वापस tehran भेजो। तो अमेरिका ने ये कर, करने से मना कर दिया और इसीलिए ये जो रेवोल्यूशनरी स्टूडेंट्स हैं ये अमेरिका की दूतावास में घुस गए और इन्होंने बावन लोगों को वहाँ पे हॉस्टेज बना लिया और ये 444 दिनों तक हॉस्टेज बने रहे 20 जनवरी 1981 तक।
उधर shah पहलावी की जुलाई 1980 में मृत्यु हो गई और कुछ महीनों बाद अल्जीरिया ने मध्यस्थता करी ईरान और अमेरिका के बीच में और एल्जियर्स अकॉर्ड साइन हुए। एल्जियर्स जो कि अल्जीरिया का कैपिटल है। एल्जियर्स अकॉर्ड के तहत इन सभी बावन लोगों को छोड़ दिया गया। 444 दिन ये लोग हॉस्टेज में इस तरह से ईरान के हॉस्टेज बने रहे। तो इस घटना के बाद से ही अमेरिका ने ईरान पर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगा रखे हैं, जिसके कारण ईरान के साथ किसी भी तरह का व्यापार नहीं किया जाता और इसे कई देश फॉलो करते हैं। कई देशों ने ईरान के साथ व्यापार करने से मना कर रखा है। 35 सालों तक ईरान ने इन सैंक्शंस को झेला और जिसके कारण ईरान की इकोनॉमी बहुत कमज़ोर पड़ गई। फाइनली 2015 में जाकर एक समझौता हुआ जिसमें अमेरिका, जर्मनी, सारे जो पी फाइव कंट्रीज़ हैं और पी फाइव प्लस वन समझौता इसे कहते हैं, तो जो सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट पाँच मेंबर्स हैं प्लस जर्मनी, इन सभी ने मिलकर ईरान से समझौता किया, जिसके तहत ईरान ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम बंद कर दिया है और न्यूक्लियर एनरिचमेंट बंद करने के बदले में अब ये सारे देशों ने इकोनॉमिक सैंक्शंस लिफ्ट कर लिए, हटा लिए, तो अब ईरान से व्यापार किया जा सकता है। अब हम ईरान की revolution की सिग्निफिकेंस को देखेंगे। पहली चीज़ इतिहासकारों को समझने में बहुत दिक्कत हुई और बहुत परेशानी हुई ये कि यहाँ पर कोई भी जो नॉर्मल अलग अलग क्रांतियाँ हुई हैं उनके जो कारण रहे हैं, ऐसा कोई कारण यहाँ पे मौजूद नहीं था। तो जैसे ज़्यादातर क्रांतियों में आप देखेंगे कि या तो देश किसी लड़ाई में हार गया या फिर वहाँ के फार्मर्स ने हथियार उठा लिए या फिर बहुत ज़्यादा टैक्स लगा दिया सरकार ने, तो ये बहुत बेसिक से कारण है कई सारी क्रांतियों में मौजूद थे। यहाँ पे ऐसा कोई भी कारण नहीं था, इनमें से कोई कारण नहीं था। दूसरी चीज़, यहाँ की क्रांति बहुत फास्ट हुई, एक साल के अंदर अंदर इसने ईरान की तस्वीर बदल के रख दी। Profound change at great speed, Iran की सत्ता पूरी तरह से बदल गई और ये सब एक साल के भीतर हुआ। एक और चीज़, यहाँ पे कोई मेजर वायलेंस नहीं हुआ। वायलेंस किसके द्वारा? रेवोल्यूशनरीज के द्वारा। जिन्होंने क्रांति करी वो सभी लोग निहत्थे थे, स्टूडेंट्स थे या फिर कंजर्वेटिव जो khomeini के फॉलोअर्स थे, उन सभी ने हथियार उठा के ए के फोर्टी सेवन उठा के लड़ाई नहीं लड़ी। मारे कई लोग गए, ऐसा कहते हैं लगभग, सरकार तो देखिए ऑफिशियली कहती थी कि सिर्फ छः सौ सात सौ लोग मारे गए थे इन प्रोटेस्ट में, लेकिन कई लोग कहते हैं कि ये संख्या हज़ारों में थी, शायद दस या बीस हज़ार लोग इसमें मारे गए। किसके द्वारा? आर्मी के द्वारा। तो आर्मी और पुलिस ने हथियार उठाए, वायलेंस का इस्तेमाल किया, लेकिन जो रेवोल्यूशनरीज थे, क्रांतिकारी थे, उन्होंने किसी तरह की हिंसा का सहारा नहीं लिया। ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। फिर है इस क्रांति का रिजल्ट। तो इस क्रांति के कारण ईरान में थियोक्रेसी का एस्टाब्लिशमेंट हुआ। थियोक्रेसी का क्या मतलब होता है? देखिए, डेमोक्रेसी या फिर रिपब्लिक, डेमोक्रेसी का मतलब होता है जहाँ जनता का राज हो, रिपब्लिक यानी कि जहाँ इलेक्टेड हेड ऑफ स्टेट होगा। तो थियोक्रेसी एक ऐसा देश है, एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जहाँ पे भगवान के यानी कि जो गॉड है उसका रूल है, और गॉड यानी कि भगवान की मर्ज़ी से रूल करने के लिए उसके कुछ नुमाइंदे हैं, उसके कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो यहाँ पे राज कर रहे हैं। तो इसे ईरान में आयतुल्लाह ने नाम दिया विलायत ए फ़ाकी। ये एक थियरी थी जिसके तहत उन्होंने कहा guardianship of the Islamic jurist, यानी कि भगवान के लिए, भगवान के नाम पर islamic जूरिस्ट, कुछ ऐसे लोग जो बहुत ही धार्मिक धर्म के अंदर पढ़े लिखे हैं, धर्म को जानते हैं, जूरिस्ट हैं, islamic जूरिस्ट हैं, वो देश को गार्ड कर रहे हैं। They are guardians of the country on behalf of God. भगवान की जगह पे वो उन देश की, देश को संभाल रहे हैं। तो ये फिलॉसफी है विलायत फ़की, और इसीलिए ईरान को थियोक्रेसी भी कहा जाता है। फाइनली ईरान के revolution ने पावर किसके हाथ में दे दिया? ट्रेडिशनल क्लर्जी के हाथ में, जो ये उलेमा हैं, इन उलेमा के हाथ में पावर आ गया। तो पिछले 200 सालों की जितनी भी क्रांतियाँ हुई हैं, इनके अंदर आप देखेंगे कि मॉडर्न पॉलिटिकल पार्टीज़ या फिर सोसाइटी का जो निम्न तबका है, नीचे के वर्ग हैं, उनके हाथ में पावर आई। लेकिन इस revolution में पूरी तरह से अलग हुआ। इस revolution को आप कह सकते हैं वैसे थोड़ा सा कि मॉडर्निज्म से कंजर्वेटिज्म की तरफ गया, तो ये कंजर्वेटिव लोगों के हाथ में यहाँ पावर आ गई, ट्रेडिशनल क्लर्जी के हाथ में। आज की तारीख में ईरान में वो जो revolution हुआ उसी से आगे सिस्टम जो उसका उसने सिस्टम सिस्टम एस्टाब्लिश किया वो चला आ रहा है। और आयतुल्लाह khomeini की उन्नीस सौ नवासी में मृत्यु हो गई और उनके बाद सैयद अली खामेनी ये आज के सुप्रीम लीडर हैं ईरान के, और ये सुप्रीम लीडर अभी भी हैं, बने हुए हैं पिछले 26-27 सालों से। और अलग-अलग टाइम पे चुनाव होते रहते हैं और प्रेसिडेंट बदलता रहता है। 2013 में जो लेटेस्ट चुनाव हुए थे, लास्ट चुनाव हुए थे, उनमें हसन रूहानी वहाँ के प्रेसिडेंट चुने गए हैं। तो ये हैं सैयद अली खामेनी जो कि सुप्रीम लीडर हैं, और ये हैं हसन रूहानी। तो I hope आपको ईरान की क्रांति समझ में आई। अगर आप हमारे बैंक और एसएससी exam के कोर्सेज में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ StudyIQ.in पे जाकर आप डिटेल्स देखिए कि कौन-कौन से कोर्सेज हैं, उनमें क्या टॉपिक्स कवर्ड हैं, और आप ज़्यादा जानकारी के लिए इस नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। Thank you very much for watching this. Please like, comment, subscribe to our channel and keep the education revolution going. Have a good day.